हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 का ऑल इम्पोर्टेंट टॉपिक्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, MA History MHI-02 के जो syllabus है वो बहुत बड़ा है, ऑलमोस्ट 40 चैप्टर हैं। ठीक है, Exam के लास्ट टाइम पे उस सारे चैप्टर्स को पढ़ना, ठीक है, रिवाइज करना बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है। पर अगर हमें ये पता हो कि पूरे बुक में से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं और उसको अगर हम स्टडी करें सही से, हमें ये जाने कि किस तरह से क्वेश्चन बनता है इस टॉपिक के बेस पे, तो हमारा नंबर ला पाना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। तो आज की इस वीडियो के अंदर में हम सारे टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं जो आपके MHI-02 के अंदर में दिए हुए हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा, और अगर आपको हमारी वीडियो वैल्यूबल लगती है, आपके लिए यूज़फुल लगती है, तो अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में डालिएगा, ठीक है, और कमेंट करके ज़रूर हमें अप्रिशिएट कीजिएगा, जिससे हम मोटिवेट हों और आपके लिए और भी अच्छी वीडियो बना सकें। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, एक सजेशन भी आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, पहले मैंने इस वीडियो से पहले एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने MA History की सारे सब्जेक्ट की लास्ट 5 इयर्स की वीडियो बनाई थी। अगर अभी तक आपने वो नहीं देखा है तो देख लीजिए, जिसके अंदर में मैंने 2016 से लेकर 2022 तक के सारे क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करवाया था। ठीक है, ऑलमोस्ट 100 से ज़्यादा क्वेश्चन को मैंने कवर करवाया है, तो वो एक बार देख लोगे ना तो आपको इस वीडियो के अंदर में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। ठीक है, क्योंकि ऑलमोस्ट कहीं ना कहीं ये दोनों वीडियो एक दूसरे से रिलेटेड हैं। ठीक है, उसमें हम ज़्यादातर टॉपिक्स को कवर कर चुके थे पहले ही। ठीक है, तो एक बार देख लें, उसमें पॉइंट्स में मैंने आंसर बता रखा है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन कौन सा है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है, मोस्ट किस तरह से हम लिखना है, सॉल्व कैसे करना है, सब कुछ मैंने लास्ट 5 इयर्स के क्वेश्चन पेपर में यहाँ पे बताया हुआ है। ठीक है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। आज का पहला टॉपिक आता है हमारा ज्ञान उदय। ठीक है, ज्ञानोदय क्या होता है? जहां पर लोगों को ज्ञान आई, बुद्धि आई, ठीक है, जिसको हम विवेक का युग भी कहते हैं, प्रबोधन का युग भी कहते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है कि पहले लोगों के बीच में, समाज के अंदर मैं कहता अंधविश्वास बहुत ज़्यादा था। चर्च, ठीक है, चर्च का जो पकड़ था समाज के ऊपर में बहुत ज़्यादा था। ठीक है, चर्च ने अंधविश्वास फैला रखा था समाज के अंदर में। ठीक है, अब उस ज्ञान उदय के कारण से क्या होता है, चर्च की जो अंधविश्वास धारणाएं थी, ठीक है, ऐसा नहीं कि मैं किसी धर्म को टारगेट कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है यहाँ पे कहने का मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि जो समाज के अंदर में कुरीतियाँ थी, ठीक है, तो उसको यहाँ पे लोगों ने टारगेट किया। ठीक है, ज्ञानोदय के कारण से उसको कुरीतियों को तोड़ा। ठीक है, समाज के अंदर में जो चर्च का पकड़ था, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा था, तो धीरे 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 वो पकड़ छूटना शुरू हुआ और वो ख़त्म हुआ। ठीक है, तो ये ज्ञानोदय का सामाजिक यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, जिसके अंदर में सामाजिक तथा राजनीतिक व्यवस्था की बात करते हैं। तो जो चर्च का अधिपत्य आप देखोगे, अगर आप पढ़ोगे इस टॉपिक को सही से, तो आपको दिखेगा सामाजिक और राजनीतिक तौर पर बहुत ज़्यादा पकड़ था चर्च का।
राजनीतिक तौर पर अगर कोई भी फैसला लेना होता था तो राजा के फैसले में दखल अंदाजी कर सकता था चर्च, ठीक है। सामाजिक तौर पर कुछ भी परिवर्तन करना होता था तो वो चेंजेस कर सकते थे। और काफ़ी समय तक, ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्रबोधन के काल तक या ज्ञानोदय के काल तक में ही ये चीज़ें चली, ठीक है, काफ़ी समय तक ये सारी चीज़ें चलती रहीं। इसका परिणाम क्या निकला आगे चल के, प्रबोधन के युग का, ज्ञानोदय के युग का पुनः जागरण स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। पुनः जागरण वाला भी कोई टॉपिक मैं अभी बताऊंगा आगे, ठीक है। यहाँ पे पुनः जागरण स्टार्ट हो जाता है। पुनः जागरण मतलब क्या होता है, दोबारा से जन जागृति, पुनः मतलब दोबारा और जागरण मतलब जागना, ठीक है। दोबारा से जन जागृति, लोगों के अंदर में चीज़ें आई, नॉलेज आई, वो भाई आँख खुल गई, ऐसा आप कहते हैं ना, आँख खुल गई, मतलब क्या, लोगों के अंदर में जागरूकता आई, ठीक है, अवेयर हुए लोग कि ऐसा नहीं ऐसा करना है। और कई जगह पे भारत में भी उसके परिणाम देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। अभी हम पुनर्जागरण वाला नीचे सातवां टॉपिक है, उसके अंदर में हम बात करेंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन समझ में आता है, टॉपिक समझ में आता है कि क्या किस तरह का क्वेश्चन बनता है। दूसरा टॉपिक आता है हमारा कल्याणकारी राज्य। अब कल्याणकारी राज्य क्या होता है, कल्याण, अब देखो वर्ड में ही आपको समझ में आ रहा होगा, कल्याण मतलब क्या होता है, किसी का भलाई करना। कल्याणकारी राज्य ऐसा राज्य जो लोगों का भलाई कर सके, ठीक है, भलाई करने वाला राज्य। अब भलाई करने वाले राज्य की अवधारणा क्या होती है भैया, भलाई करने वाले राज्य की अवधारणा होती है, सबसे पहला होता है विकास, ठीक है, ऐसा भाई राज्य जो विकास करे, ठीक है, समानता, लोगों को एक बराबर नजर से रखे, ठीक है, किसी में भेदभाव ना हो, लोगों के अधिकार, जो अधिकार है उसको सभी को मिले, ठीक है, उनके अधिकार को मिले। तो इस तरह से जो समानता लोगों के अंदर में बांटे, अधिकार जो उनका है वो मिले, स्वतंत्रता जो उनके राइट्स हैं वो मिले, ठीक है, सबको आज़ादी चाहिए वो मिले, और साथ साथ में आर्थिक तौर पे विकास हो, रोजगार मिले, वो क्या होता है, कल्याणकारी राज्य कहलाता है, ठीक है। यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी बन जाता है आज के हिसाब से, ठीक है, ये ऐसे मतलब आपके बुक का क्वेश्चन नहीं है, जनरल अवेयरनेस क्वेश्चन है, क्या आज के समय में भारत के अंदर में कोई कल्याणकारी राज्य है, या फिर जो हमारी नीतियां हैं वो क्या कल्याणकारी राज्य की तरफ जाती हैं। आप कमेंट करके जरूर बताइएगा आपका इस पर क्या ओपिनियन है, ठीक है। ये हमारे आउट ऑफ द syllabus है, ठीक है, ऐसी एक व्यू है, एनालाइज व्यू है। आप बताइएगा कि क्या आज के समय में कोई भारत का राज्य है जो कल्याणकारी नीति की ओर बढ़ता है, या किसी राज्य की कल्याणकारी नीति है, आपके क्या मानना है बताइएगा कमेंट करके। समझ में आता है कल्याणकारी राज्य की अवधारणा क्या है। तीसरा पॉइंट आ जाता है हमारा यहाँ पर साम्राज्यवाद। साम्राज्यवाद क्या होता है, मान लो मैं इस घर में रहता हूँ, एक बंदा आया, बोलता भैया मुझे व्यापार करना है आपके घर में, ठीक है, मैंने कहा कर ले यार, कोई दिक्कत नहीं है, रह ले। उसने बोलता भैया मुझे दो दिन रहने दो बस, कोई दिक्कत नहीं, मैं अपना देखूंगा कहीं जुगाड़, आप चला जाऊंगा। मैंने कहा भाई ठीक है रह ले। अब वो धीरे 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 मेरा टॉयलेट बाथरूम सब कुछ यूज़ करते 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 मुझे उस घर में शरणार्थी बना दिया और उसने पूरे घर को कब्जा कर लिया, ठीक है। तो अब क्या हुआ, पहले तो उसका जो इलाका था वो यहाँ पे छोटा सा था, पर अब वो धीरे धीरे उसकी सीमा क्या हो गई, इस तरह से बढ़ती चली गई, बढ़ती चली गई, और इसने मिला लिया अपनी सीमा के अंदर में, ठीक है। तो ये क्या हुआ, साम्राज्यवाद हुआ, जहाँ पे सीमा का विस्तार किया जाता है, आर्थिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर, सांस्कृतिक तौर पर परिवर्तन लाने की कोशिश की जाती है, ठीक है। मतलब आपकी संस्कृति को दबाया जाता है, आपकी चीज़ों को दबाया जाता है, उसको हम क्या कहते हैं, साम्राज्यवाद कहते हैं, ठीक है। अब जैसे देखो साम्राज्यवाद का सबसे बड़ा एग्जाम्पल दिख जाता है, उपनिवेशवाद और साम्राज्यवाद में भी अंतर होता है, क्या आपको पता है? उपनिवेशवाद के अंदर में क्या होता है, उपनिवेशवाद का मेन मोटिव होता है अर्निंग करना। अर्निंग मतलब क्या कि जैसे अंग्रेज सब आए हमारे यहाँ पे, ठीक है, अंग्रेज सब आए, अंग्रेज सब आने के बाद उन्होंने हमारे यहाँ से क्या किया, धन निकासी बहुत ज़्यादा किया, ठीक है। धन निकासी मतलब क्या होता है, धन को, पैसे को उठा उठा के ले गए अपने घर, धन निकासी किया। तो उन्होंने हमें उपनिवेश बनाया अपना, उन्होंने हमारे यहाँ पे बिजनेस करने के लिए बिजनेस किया और बिजनेस करने के साथ साथ में हमें गुलाम बनाकर हमारा धन ले गए, ठीक है। तो ये मोटिव था उनका। पर साम्राज्यवाद के अंदर में क्या होता है कि वो अपनी सीमा का विस्तार करते हैं, ठीक है। जैसे रसिया यूक्रेन का भी युद्ध देख रहे होगे, अगर आप न्यूज़ में देखते होगे, तो रसिया क्या कर रहा है, रूस क्या कर रहा है, अपनी सीमा का विस्तार कर रहा है। जो युद्ध रू, रू, रूस के यूक्रेन के जो क्षेत्र है उस पर वो कब्जा करता जा रहा है, कब्जा करता जा रहा है, कब्जा करता जा रहा है। तो वो क्या हुआ, सीमा का विस्तार हो रहा है, ठीक है। तो ये साम्राज्यवाद दिखाता है। साम्राज्यवाद का आज के समय में सबसे बड़ा एग्जाम्पल रसिया दिख जाता है, जो यूक्रेन वॉर हो रहा है उसके कारण से। और दूसरा जो सबसे बड़ा एग्जाम्पल दिखता है चाइना का दिखता है। रीज़न क्या है, जैसे चाइना भारत के कई सारे पार्ट्स पे जो बॉर्डर एरिया है उस पर कहता है कि हमारा है, ठीक है। साथ साथ में ताइवान को कहता है ये हमारा है, जापान को कहता है वो हमारा है। तो इस तरह से जो उनके बॉर्डर डिस्ट्रीब्यूट चल रहे हैं ना, आपसी झगड़े चल रहे हैं बॉर्डर को लेकर, तो वो क्या कहता है, साम्राज्यवाद फैलाने की कोशिश कर रहा है। जहाँ पे देखो कब्जा करने की कोशिश कर रहा है, तो साम्राज्यवाद का सबसे बड़ा एग्जाम्पल के तौर पे आज के समय में दिखता है, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे आप अगले, अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। चौथा पॉइंट हमारा आता है गुट निरपेक्ष आंदोलन। भाई गुट निरपेक्ष आंदोलन को नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के तौर पे जाना जाता है। भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, जिसमें पांच, मतलब टोटल पांच मेंबर थे स्टार्टिंग में, जिन्होंने फाउंडिंग मेंबर जिसे हम कहते हैं, ठीक है, मिस्र के, घाना के, इंडोनेशिया के, भारत के, ठीक है। तो इस तरह से पांच देशों ने मिलकर इसकी स्थापना करी थी। मैंने इसकी वीडियो कई सारी The e nub पे डाल रखी है, आपको जाना है The e nub के अंदर में, वहाँ पे गुटनिरपेक्ष आंदोलन की वीडियो सर्च करना है और आपको पढ़ना है गुटनिरपेक्ष आंदोलन बाय The e nub, ठीक है, द vishwajeet singh आप लिखोगे ना तो वहाँ पे दिख जाएगी वीडियो और आपको सही से पढ़ोगे समझ में आएगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या बनता है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन की भारत को जरूरत क्यों पड़ी? तो भाई भारत को जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि भारत जब आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो भारत के सामने क्या था, इंडिया के सामने क्या थे ऑप्शन, दो ऑप्शन थे। या फिर आप अमेरिका को चुन लो, अमेरिका मतलब क्या, कैपिटलिज्म को चुनो, पूंजीवाद को चुनो, या फिर आप रसिया को चुनो, और रसिया का मतलब क्या था, समाजवाद को चुनो, सोशलिस्ट को चुनो। तो भारत सोचा कि अगर मान लो मैं कैपिटलिज्म को जाता हूँ, पूंजीवाद की ओर जाता हूँ, कहीं गुलाम बन गया, और ये आपस में क्या कर रहे हैं, शीत युद्ध लड़ रहे हैं, अगर युद्ध हुआ दोबारा से और अमेरिका हार गया तो मुझे भी गुलाम बनना पड़ेगा। स्वयं उसने ये भी सोचा कि अगर मैं सोशलिस्ट के पास जाता हूँ, अगर ये हार गया फिर मुझे गुलाम बनना पड़ेगा, तो ऑप्शन नहीं है मेरे पास। तो भारत ने तीसरा ऑप्शन निकाला कि भैया हम तो गुट निरपेक्ष आंदोलन की करेंगे, जिसमें हम पर्यवेक्षक की भूमिका निभाएंगे। पर्यवेक्षक मतलब क्या, हम दूर से खड़े होकर न्यूट्रल रहकर अपना पॉलिटिक्स खेलेंगे, ठीक है। हमें दोस्ती आपसे भी रखनी है, दोस्ती इनसे भी रखनी है, हमें किसी की तरफ से नहीं जाना, ठीक है, सिंपल। तो भारत ने इस तरह की व्यवस्था अपनाई, जिसे हम मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था भी बोलते हैं।
ठीक है, तो ये भारत की विदेश नीति का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है गुटनिरपेक्ष आंदोलन। इसके प्रसंगिता के बारे में पूछा जाता है कि क्या प्रसंगिता थी, तो मतलब उसकी क्या थी, अपनी स्वतंत्रता बनाए रखना, ठीक है, विश्व में शांति स्थापित करना, ठीक है, न्यूट्रल होकर किसी भी पक्ष में बोलना, ठीक है। आज भी भारत कई जगह पर न्यूट्रल रहने की कोशिश करता है, ठीक है। आप एग्जांपल देख सकते हो रूस और रसिया का, जो यूक्रेन और रसिया का वॉर चल रहा है, तो कई जगह पे जब जैसे जस्ट ये जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का, अंतर्राष्ट्रीय यूएन का जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है, उसमें जब भारत की बारी आई बोलने का, तो भारत ने रूस की निंदा भी करी, ठीक है। पर कहीं पर जो हमारी विदेश नीति आती है उसके कारण से हम रूस को सपोर्ट भी करते हैं। अगर आप उस टॉपिक को लगातार फॉलो कर रहे हो तो आप इस चीज़ों को नोट करोगे, देखोगे कि हमारा विदेश नीति में क्या परिवर्तन आ रहा है, कहाँ पे क्या चीज़ें हम देखते हैं, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे गुटनिरपेक्ष आंदोलन की अगर खासियत पूछा जाए तो आप ये बता सकते हो शांति स्थापित करना, या मोटिव पूछा जाए, उद्देश्य पूछा जाए, शांति स्थापित करना, ठीक है, विश्व में मतलब एक दूसरे से आपसी व्यापार बनाना, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर व्यापार, मुक्त व्यापार करना। मुक्त व्यापार मतलब क्या, फ्री ट्रेड, आप व्यापार कर सकते हो इधर उधर से, ओपन ट्रेड कर सकते हो, कहीं भी कोई रोक टोक नहीं होगा, ठीक है। टैक्स को निर्धारित करना, जो भी मामले चल रहे हैं उसको अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में सुलझाना, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय जो भी संस्थाएं उन पर विश्वास करना, ये सारी चीज़ क्या है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन के मेन मोटिव्स के तौर पे देखे जाते हैं। समझ में आता है। पांचवा क्वेश्चन और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के तौर पे हम देखते हैं रूसी क्रांति। अब रूसी क्रांति को किन किन नामों से जाना जाता है? कई बार क्या होता है ना, जब ये नाम चेंज करके क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना तो बहुत दिक्कत होता है। सबसे पहला जो क्वेश्चन था हमारा, ठीक है, ज्ञानोदय वाला, ज्ञानोदय को प्रबोधन का युग भी कहते हैं, विवेक का युग भी कहते हैं। अगर क्वेश्चन यहाँ पे ज्ञानोदय की जगह विवेक लिख दिया जाए ना कि विवेक सामाजिक विवेक का सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक व्यवस्था पर प्रभाव बताइए, तो मुझे यकीन है आप में से जो भी बच्चे वीडियो देख रहे हैं ना, उसमें से कई सारे बच्चे ये सोचेंगे क्वेश्चन पेपर को देखकर ये विवेक कहाँ से आ गया, यार विवेक तो मेरे पड़ोसी का नाम था, यार विवेक तो मेरे दोस्त का नाम था, वो यहाँ पे क्या कर रहा है। तो बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन होगी। तो आपको थोड़ा सा ना जो डबल नाम, तीन चार नाम वाले क्वेश्चन है उसको भी थोड़ा सा कवर करके चलना है, ठीक है। तो यहाँ पे रूस की क्रांति को हम 1917 की क्रांति भी बोलते हैं, ठीक है, इसको बोल्शेविक क्रांति भी बोलते हैं, इसको हम अक्टूबर की क्रांति भी बोलते हैं, इसको हम मार्च की क्रांति भी बोलते हैं। रीज़न क्या है कि जिसे 1917 में हुआ तो उसके कारण से 1917 क्रांति कहती है। बोल्शेविक क्रांति, बोल्शेविक क्रांति वहाँ पे बोल्शेविक एरिया जो रसिया का है वहाँ पे यूएसएसआर का, उस वहाँ पे सबसे ज़्यादा एग्रेसिव देखा गया, इसके कारण से यहाँ पे बोल दिया गया। अक्टूबर की क्रांति अक्टूबर में हुआ, अक्टूबर से मार्च तक चल रहा था इस तरह से पूरा, तो उस कारण से पूरा ये नाम दिया गया, ठीक है, अलग अलग नामों से जाना जाता है, ठीक है। खूनी क्रांति भी कहते हैं इसके अंदर में, क्योंकि बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था, ठीक है। रूस का गृह युद्ध भी कहा जाता है इसे, रूस की क्रांति जो थी गृह युद्ध भी कहा जाता है, रूस का परिवर्तन का काल भी माना जाता है। रीजन क्या होता कि रूस इससे पहले तक 1917 से पहले तक इसके अंदर में अलग विचारधारा था, ठीक है। जार निकोलस का शासन था, अलग तरह का एकदम निरंकुशवादी शासक का चल रहा था शासन। पर जब 1917 में क्रांति होता है फिर क्या आता है, फिर यहाँ पे आता है भैया ध्रुव का एक का अपना समाजवाद, ठीक है, जिसे हम सोशलिस्ट कहते हैं, साम्यवाद कहते हैं। यहाँ पे एंट्री हो जाती है साम्यवाद की, जो अमेरिका को टक्कर देता है पूरी तरह से, ठीक है। यहाँ पे विचारधारा, नया विचारधारा आता है समाज के बारे में, साम्यवाद विचारधारा आता है, जिसमें ये कहता है कि भैया निजी जो पूंजीपति हैं उनकी हमें जरूरत नहीं है, सब इक्वल हैं, जैसे मुकेश अंबानी ऐसे में जहां पर मुकेश अंबानी का लड़का जा रहा है ना पढ़ने के लिए, वहां पे मेरा लड़का भी जाएगा, बिकॉज वी आर इक्वल, ठीक है। इस तरह से लॉजिक चलता है और ये बहुत ज़्यादा परिवर्तित भी होते हैं और बहुत ज़्यादा विकास भी होता है, बहुत सारी कंट्रीज़ को सपोर्ट भी करती है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये बनता है कि रूसी क्रांति का प्रभाव क्या हुआ। रूसी क्रांति का प्रभाव ये पड़ता है कि भैया रूस के अंदर में एक नई विचारधारा का उद्भव होता है, ठीक है, पूंजीवादी विचारधारा को टक्कर देता है, ठीक है, अपने जो सीमा विस्तार था उस पर जोर देना शुरू करता है, ठीक है, ज़्यादातर देशों के अंदर में साम्यवादी जो समाजवाद की विचारधारा थी उसकी फैलाव शुरू करता है, ठीक है, अमेरिका को पूरी तरह से जोड़ तोड़ टक्कर देता है। इस तरह से हम प्रभाव बताते हैं। कारण क्या हुआ इसका आने का भैया, सबसे बड़ा कारण रहता है जार निकोलस की जो निरंकुशवादी नीतियां थी वो, ठीक है, सैन्य अभियान जो जार निकोलस द्वारा सैन्य अभियान चलाए गए वो, उसकी जो व्यवस्था थी, जो नीति थी, आर्थिक नीति हो, सामाजिक नीति हो, राजनीतिक नीति हो, उन तीनों नीतियों के कारण से ये हुआ। जो 1917 के अंदर में क्रांति हुई उसके कारण से हुआ, बोल्शेविक क्रांति के कारण से हुआ, अक्टूबर की क्रांति के कारण से हुआ, ठीक है, मार्च की क्रांति के कारण से हुआ, ये इन सब चीज़ों के कारण से ये रूस का, ये रूस की क्रांति का कारण बनता है। अब यहाँ पे परिणाम पूछा जाता है, भैया रिजल्ट क्या निकला, परिणाम क्या हुआ, रिजल्ट भी तो जानना है। आपने Exam दे दिया, ठीक है, आपको पता चल गया प्रभाव ये हुआ Exam का, कारण ये था Exam देने का, अब रिजल्ट क्या निकला ये तो बताइए। अब रिजल्ट यहाँ पे क्या निकलता है, रिजल्ट निकलता है भैया एक नई विचारधारा का उद्भव होता है, ठीक है, अमेरिका के सामने टक्कर देने के लिए होता है, ठीक है, इसमें समाज के बारे में सोचा जाता है, किसान के हित के बारे में सोचा जाता है, ठीक है, और समाज के पूरे विश्व के अंदर में पहली बार ऐसा हुआ कि जहां पर सरकारी अधिपत्य को कायम किया गया, ठीक है, सभी के लिए इक्वल नीतियां बनाई गई, ठीक है। आज के समय में क्या होता है, हमारी गवर्नमेंट बनाती है पंचवर्षीय योजना। पंचवर्षीय योजना के अंदर में तीन चार सेशन बटा होता है, जिसके अंदर में पूंजीपति वर्ग के लिए अलग होता है, जिसमें टैक्स रिलीफ ये वो वो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है, और एक एक ऐसा बजट दिखाया जाता है जिसके अंदर में पूंजीपति वर्गों को सपोर्ट किया जाता है कि भैया आप बिजनेस करो, we will support you, we will fund you, ऐसा करके गवर्नमेंट करती है। गवर्नमेंट कहने का मतलब क्या होता है कि भैया अगर हम आपको फंड करेंगे, हम आपको सपोर्ट करेंगे तो आप बढ़ोगे, हमारा देश बढ़ेगा, बहुत अच्छी बात है। बट उन बजट के अंदर में कहीं भी जो गरीब लोग हैं ना, आम लोग हैं, उनका बात होती नहीं है, ठीक है। यहाँ पे मैं किसी गवर्नमेंट का नहीं कह रहा, सभी गवर्नमेंट का यही चलता है, ठीक है, सभी गवर्नमेंट का यही चलता है। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे परिणाम हमारा जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अगला हमारा क्वेश्चन आता है भैया फ्रांसीसी क्रांति का, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे भी कई सारी बार, मतलब मैं ना जो ये सारे टॉपिक्स उठाए हूँ कहाँ से उठाया हूँ, तो लास्ट दस ईयर का क्वेश्चन पेपर मैंने लिया, रैंडमली कोई भी चैप्टर मैंने खोला आपका, उसमें मैंने पढ़ा, देखा, अच्छा ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है, तो मैंने वहाँ से पंद्रह सोलह सत्रह को करीब में टॉपिक मैंने टोटल उठाए हैं, जिससे आपका पांच क्वेश्चन तो आप लिख के आ सकते हो, बना सकते हो, ये कंफर्म है, ठीक है, समझ में आता है।
तो यहाँ पे बन जाता है आपका क्या, फ्रांसीसी क्रांति एक टॉपिक के तौर पे आ जाता है हमारा, ठीक है, फ्रांसीसी क्रांति। अब फ्रांसीसी क्रांति के अंदर में क्या था, देखो अब फ्रांसीसी क्रांति होने का रीजन क्या था फ्रांसीसी क्रांति का। सबसे पहले हम यहाँ पे टाइम पीरियड की बात करें तो टाइम पीरियड में मतभेद है आपस में, ठीक है। जैसे IGNOU की जो बुक है उसके अंदर में जो टाइम पीरियड दे रखा है 1784 दे रखा है, ठीक है। वहीं पर अगर मैंने गूगल किया तो वहाँ पे टाइम देता है 1789 देता है, ठीक है। तो ये इस टाइम पीरियड में आपका फ्रांस की क्रांति स्टार्ट होती है। तो ये बहुत पहले से चल रहा था, तो बुक वाले को आप एग्री कर सकते हो, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि एक दिन में अचानक से क्रांति शुरू हो जाती है, बहुत पहले से चल रहा होता है, कहीं ना कहीं धीरे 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 चीज़ें चलती हैं। तो बुक में आपके 1784 दे रखा है, ठीक है, फ्रांस की क्रांति का डेट। फ्रांस की क्रांति का कारण क्या था, सबसे पहले हम कारण की बात करें तो लोगों के जो मन में चीज़ें चल रही थी वहाँ पे चर्चवाद, ठीक है, जो प्रबोधन का हमने बताया था, ज्ञानोदय बताया था, बहुत सारी चीज़ें चल रही थी, ठीक है, आधुनिकरण आ रहा था विश्व के अंदर में, और उन सब चीज़ों के कारण से लोगों पे प्रभाव आया कि भैया हमें भी समानता चाहिए, हमें भी स्वतंत्रता चाहिए, हमें भी बंधुत्व चाहिए। बंधुत्व मतलब क्या, आपस में हम मिल बांट के सहयोग से रहें, कोई लड़ाई झगड़ा ना हो, इसके ऊपर उन्होंने जोर देना शुरू किया। इसके कारण से क्या हुआ, जब आप किसी चीज़ की मांग करते हो ना तो रेवोल्यूशन होता है, क्रांति होती है, ठीक है। आप घर के अंदर में कल होकर लैपटॉप मांगने लग जाओ कि भैया मुझे एप्पल का लैपटॉप चाहिए, तो या फिर आपके पास दो ऑप्शन है, अगर आप आम आदमी हो तो किडनी बेचो, लीवर बेचो, आंख बेचो, कान बेचो, आपके पापा बेचें या कोई और बेचे घर में, तब आपको मिल पाएगा एप्पल का लैपटॉप। अदरवाइज आप मुकेश अंबानी के हो तो बस बोलना है और आना है, ठीक है। जो एप्पल का कंपनी का मालिक है वो ला कर दे दीजिएगा। दो ही कंडीशन होती है ना, तो इस तरीके से चीज़ें होती हैं। पर अगर आपने मांगा अपने घर में, जो हम आम लोग हैं हम मांगते हैं, तो वहाँ पे इतनी सारी नौटंकी होगी, मम्मी के अलग मेलोडी ड्रामा चलेगा, पापा का अलग चलेगा, और हमारा भी अलग चलेगा कि यार हमें ज़रूरत है, ठीक है। हम वहाँ पे अपनी कंडीशन नहीं समझना चाहेंगे, वो अपनी कंडीशन समझाएंगे, सब कुछ ऐसा चलता है। वो एक क्या हुआ, क्रांति की शुरुआत करते हो आप घर में, छोटा सा एग्जाम्पल था, ठीक है। उस तरह से यहाँ पे भी जब हम चीज़ किसी चीज़ की मांग करते हैं ना, तो आपस में मतभेद होता है, विचारों में मतभेद होता है, और वो क्रांति की शुरुआत होती है, ठीक है, समझ में आता है। तो सत्रह सौ सत्रह सौ चौरासी के अंदर में फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत हुई। रीजन क्या था भैया, अधिकार के लिए, ठीक है। अगला यहाँ पे आ जाता है टॉपिक, यहाँ पे सातवां टॉपिक हमारा पुनः जागरण। पुनः जागरण मतलब क्या होता है, पुनः मतलब दोबारा, जागरण मतलब जगना, ठीक है। पुनः जागरण और धर्मनिरपेक्षता। धर्मनिरपेक्षता मतलब क्या होता है कि जहां पे सभी धर्मों को बराबर माना जाता है कि भैया कोई बड़ा ना कोई छोटा, सब धर्म बराबर है, इक्वल है। भारत के अंदर में भी पुनर्जागरण का प्रभाव देखने के लिए मिलता है। प्रभाव देखने का कारण क्या था, यहाँ पे एक क्वेश्चन और बनता है दोस्तों कि ज्ञान उदय, ज्ञानोदय पे किसका प्रभाव पड़ा? ज्ञानोदय पे प्रभाव पड़ता है अमेरिकन क्रांति का, फ्रांसीसी क्रांति का, ठीक है, जार निकोलस का जो सैन्य गतिविधियां हुई उसका प्रभाव पड़ता है, जिसके कारण से लोगों के अंदर में जनजागृति आती है और वो आगे करते हैं। जैसे यूक्रेन के लोग हैं अभी युद्ध में फंसे हुए ना, तो उनका माइंड उस चीज़ के लिए अब तैयार हो चुका है, अब दोबारा कभी इस तरह की स्थिति बनेगा ना तो वो पहले ही उस चीज़ को कवर कर लेंगे कि हाँ ये चीज़ है।
ठीक है, हमारे इंडिया जैसा नहीं होता कि हम एक बार चोट खाने के बाद भी ना हम ढीठ होते हैं, हम सुधरते नहीं, वापस से वो काम करते ही करते हैं। ठीक है, आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे हो जो हर साल ना न्यू ईयर पे रेजोल्यूशन बनाते हैं कि हम ये करेंगे, ठीक है, और हम बीमार पड़ते हैं, करते हैं, फिर छोड़ देते हैं, चलो हटाओ ख़त्म करो। तो ये हमारी चीज़ें, आदत है, हमारी हैबिट है। तो जैसे ज्ञानोदय का भी मेन रीज़न क्या था उदय होने का, अमेरिकी क्रांति, फ्रांसीसी क्रांति और जार निकोलस की सारी चीज़ें। ठीक है, जब ज्ञानोदय का उदय हो जाता है तो लोगों के अंदर में भाई अब दिमाग आ गया, दिमाग आया तो भैया वो क्या करेंगे, जो पुरानी चीज़ें गलत थी उसको सही करेंगे। मतलब क्या हुआ, लोग पुनः जागृत हुए। अब पुनः जागृत होने का प्रभाव तो सब जगह दिखेगा ना, तो इसका सबसे पहला प्रभाव दिखता है समाज के ऊपर में, सामाजिक परिवर्तन। ठीक है, सामाजिक परिवर्तन भारत के अंदर में भी दिखा, जिसके अंदर हम सती प्रथा, बाल विवाह जैसी चीज़ों पर हम रोक लगाने की कोशिश करते हैं। जो अंधविश्वास था, धार्मिक अंधविश्वास था, उसको हम तोड़ने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से परिवर्तन यहाँ पे दिखता है, पुनः जागरण का यहाँ पे धार्मिक धर्मनिरपेक्षता देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे एक आठवां क्वेश्चन, आठवां पॉइंट आ जाता है हमारा, सामंतवाद। ये जो फ्यूडलिज्म वाला क्वेश्चन है ना, सामंतवाद, आपके चार बुक है, चारों बुक में ना रिपीटेड है। ठीक है, सामंतवाद, इसको तो ना आप मोस्ट इंपोर्टेंट में ना मार्क करके रख लीजिए। ठीक है, कोई आए चाहे ना आए, सामंतवाद आ जाता है। ठीक है, अब सामंतवाद होता क्या है, देखो सामंतवाद ना यूरोपीय व्यवस्था का एक कहा जाता है, यूरोपीय व्यवस्था। भारत में भी सामंतवाद का देखने के लिए मिलता है। ठीक है, कहीं ना कहीं उसका भी छत्र छाया देखने के लिए मिलता है सामंतवाद का भारत में भी। अब सामंतवाद को एक यूरोपीय व्यवस्था के तौर पर माना जाता है, क्यों? क्योंकि इसका जन्म यूरोप के ही तरफ हुआ और इसके अंदर में क्या होता है कि एक जातिवादी व्यवस्था इस तरह से बनती है जिसमें सबसे ऊपर सबसे बड़ा वर्ग, सबसे ऊपर उस, उसके बड़ा बाद बड़ा वर्ग, वर्ग, मतलब एक पूरा सीरियल वाइज होता है जिसमें सबसे बड़ा ना ऊपर जो होता है वो किंग के तौर पे होता है, जो पूरे व्यवस्था को रेगुलेट करता है। ठीक है, संचालन, शासक जिसे हम शासक वर्ग कहते हैं। दूसरा वर्ग होता है शासक के साथ काम करने वाला। तीसरा वर्ग होता है ती, तीसरे नंबर का वर्ग व्यापारी व्यापारी वाला, और चौथा वर्ग जो होता है वो दास होता है। ठीक है, तो दास जिनके पास ज़्यादा भूमि थी वो सामंत कहलाए। ठीक है, जिनके पास भूमि नहीं थी वो दास कहलाए। तो इस तरह से जो सामंत चल रहा था ना पूरा, ठीक है, किस तरह से उन्होंने अपने समाज को स्थापना करी, किस तरह से लोग आगे बढ़े, ठीक है, समाज में विकास कैसे हुआ और यहाँ पे सामंतवाद का पतन कैसे हुआ, तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन बन के आ जाता है। ठीक है, तो आप इसको एक बार पढ़ जरूर लीजिएगा। ठीक है, नोवा क्वेश्चन, यहाँ पे नोवा पॉइंट की हम बात करते हैं तो नोवा पॉइंट हमारा कहता है यूरोप में आधुनिकीकरण। अब आधुनिकीकरण कैसे भैया? अब देखो ज्ञान उदय आया, लोगों के अंदर में माइंड आ गया, पुनर्जागरण के कारण से दोबारा से लोगों के अंदर में जन जागृति है, चीज़ों को चेंज करना शुरू किया। अब लोग विकास भी तो करेंगे ना, नई नई टेक्नोलॉजी भी तो लाएंगे ना, जब इतना परिवर्तन हो गया तो। तो भैया यूरोप में क्या हुआ, आधुनिकीकरण आया, औद्योगिकरण की शुरुआत हुई, नई नई तकनीकों का उपयोग शुरू हुआ, शुरू होना शुरू हुआ। यहीं पर हाँ, अगर हम दो क्वेश्चन को ऐड करें, ठीक है, अगर मैं दो क्वेश्चन को ऐड कर दूं, मुझे कर्जर मिल जाए, मिल गया भैया कर्जर। ये पता क्या होता है जी, कर्जर छोटा सा है ना, दिख रहा है यहाँ पे कर्जर, ये गायब हो जाता है, फिर ना लिखते समय ना ढूंढना पड़ता है कि चला कहाँ गया। अब देखो यहाँ पे दो क्वेश्चन को अगर मैं ऐड करूँ तो यूरोप में आधुनिकीकरण और ये प्रकाश वाला है ना क्वेश्चन, बीसवीं शताब्दी में यूरोप में मुद्रण प्रकाशन, दोनों को सेम ऑलमोस्ट कई जगह पे हम लिख सकते हैं। कैसे? अब देखो यूरोप में आधुनिकीकरण आया मतलब टेक्नोलॉजी आई, टेक्नोलॉजी आने के कारण से क्या हुआ भैया, प्रकाशन, मुद्रण, प्रकाशन मतलब ये जो बुक वो किताब किताब छापने का काम बहुत तेजी से चला, जोर शोर से चला, ठीक है। और लोगों के अंदर में परिवर्तन आया, लोगों के नई नई टेक्नोलॉजी का उपयोग करना शुरू हुआ, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। तो दोनों पॉइंट्स ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है, समझ में आता है। अब यहाँ पे दसवां पॉइंट की हम बात करते हैं जनसंख्या तथा सामाजिक आर्थिक परिवर्तन के बारे में, ठीक है। अब यहाँ पे जनसंख्यिकी के बारे में हम बात करते हैं कि जनसंख्या तथा सामाजिक आर्थिक परिवर्तन। अब यहाँ पे क्या हुआ, जनसंख्या में परिवर्तन। अब किसी भी जनसंख्या में परिवर्तन कैसे हो सकता है, या फिर कोई आदमी मर जाए, ठीक है, या फिर कोई बच्चा जन्म ले, जन्म लिया तो बढ़ गया, मर गया तो घट गया, जनसंख्या घटा ना, तो वो परिवर्तन होता है। परिवर्तन होने के कई सारे कारण होते हैं। पहला कारण होता है मृत्यु दर में बढ़ोतरी या घट घटना, ठीक है। दूसरा जन्म दर में बढ़ोतरी या फिर घटना, पहला परिवर्तन का कारण। दूसरा क्या होता है, अभी मृत्यु हो क्यों रही है, पहला चीज ये, मृत्यु हो रही है क्योंकि सुविधाएं अवेलेबल नहीं है। अगर सभी लोगों को एक जैसी सुविधा, समान सुविधा मिल जाए तो फिर मृत्यु होगी ही नहीं, ठीक है, समझ में आ रहा है। सबको अगर एक जैसी समान सुविधा मिल जाए तो मृत्यु होगी क्यों, ठीक है, इस तरह से चीजें यहाँ पे चलती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये, अब यहाँ पे अगर स्वच्छता फैली रहे, सब बीमार ना रहे, दिल्ली में जैसे गैस चैम्बर में बदल जाते हैं, तो हमारा क्या डे बाय डे हमारा कुछ ना कुछ मिनट कमी हो रहा है हमारी लाइफ में से। अगर वो गैस चैम्बर खत्म हो जाए, सही से हो जाए, तो हमारा एक एक मिनट तो बचा रहेगा ना, जितना हमें जीना, जितना हमारा लिखा हुआ है उतना तो हम कम से कम जिएंगे ना। कहा जाता है कि आपका जो लिखा हुआ है, जितने टाइम तक के लिए आप लिखा हुआ है उतने टाइम तक जीते हो, पर दिल्ली में उल्टा है। कहा जाता है कि दिल्ली में आप हर सेकंड में, मतलब हर मिनट हर घंटे में एक मिनट अपना कम कर रहे हो। दिन भर में चौबीस घंटे हुए, चौबीस मिनट आपने कम कर दिया, मतलब हमारे लाइफ का आधा घंटा गया, ठीक है। रोज आधा आधा घंटा दे रहे हो तो साल भर में पता नहीं कितने घंटे हमने दे दिया, तो हमारा तो बर्बाद हो गया ना चीज़ें। तो यहाँ पे ये चीज़ें हैं दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे जनसंख्या परिवर्तन का कारण क्या होता है कि समाज के ऊपर में प्रभाव क्या पड़ता है। अगर कम हो रही जनसंख्या बढ़ा बढ़ रही है तो उसके कारण से हम विकास करने में संभावना बनती है। कारण क्या होता है कम होने का, बढ़ने का, स्वच्छता, स्वास्थ्य, ये सारी चीज़ें रीज़न होता है। अब जैसे कोरोना आया तो कोरोना के कारण से क्या होता है कि बहुत सारी चीज़ें, लोगों की मृत्यु हुई, तो वो भी जनसंख्या परिवर्तन का कारण बनता है, ठीक है। अब जैसे थाइनोस वाली मूवी आपने देखी होगी, मार्वल वाली, जिसके अंदर में वो पांच अंगूठी पहनकर कहता है कि अब तो मैं दुनिया खत्म करूंगा, आधे लोगों को मिटा दूंगा। रीज़न क्या होता है कि भैया उसको पसंद नहीं है लोग, ऐसा नहीं पसंद नहीं है क्योंकि वो परिवर्तन लाना चाहता है, जनसंख्या में परिवर्तन लाना चाहता है, ठीक है, समझ में आता है। अब राज्य की, अगला क्वेश्चन यहाँ पे पॉइंट आ जाता है हमारा, राज्य की उदारीकरण, ठीक है, उदारीकरण अवधारणा। अब राज्य की उदारीकरण मतलब क्या होता है, जहां पर राज्य, जैसे कल्याणकारी राज्य का आंसर था ना, सेम यहाँ पे भी लिख सकते हो इसका आंसर, ठीक है। यहाँ पे कल्याणकारी हटाकर लिखना पड़ेगा, ठीक है, कल्याणकारी हटाकर लिखोगे तो आपका आंसर एकदम सेम डिटो कॉपी पेस्ट बन जाएगा। अब देखो यहाँ पे राज्य की उदारवादी अवधारणा का मतलब क्या, जहाँ पर राज्य विकास के बारे में बात करता है कि भैया मुझे क्या करना है, विकास करना है, ठीक है, इसके बारे में बात करता है, तो राज्य की उदारवादी अवधारणा होती है जहाँ पे लोगों को समान लेकर चलने की बात करता है, स्वतंत्रता के अधिकार की बात करता है, ठीक है, तो राज्य की अब उदारवादी अवधारणा की बात आ जाती है। यहाँ पे कई सारे विचारकों के नाम आते हैं, जैसे हॉब्स आ गए, लॉक आ गया, ठीक है, जॉन हो गए, तो ये कई सारे विचारकों के नाम आते हैं। तो इसको अगर आप सही से पढ़ते हो तो आपको कई सारे विचारक जो थे, दृष्टिकोण, इतिहासकार थे, यहाँ पर उनके बारे में भी आपको समझ में आएगा। आधुनिक विश्व की समझ के बारे में हम बात करते हैं। आधुनिक विश्व की समझ के लिए हमें सबसे पहले आ जाता है प्रबोधन का काल भाई, कि प्रबोधन के काल ने हेल्प करी, पुनः जागरण जैसी चीज़ें जो व्यवस्था थी उसने हेल्प करी। आधुनिक विश्व के लिए क्या है, नई तकनीकों का उपयोग होना, ठीक है, ये सारी चीज़ें रही जो आधुनिक विश्व को समझने में हमें मदद करती हैं। यहाँ पे तेरहवां पॉइंट की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तेरहवां पॉइंट आ जाता है राष्ट्रीय राज्य की स्थापना एवं आर्थिक विकास। अब राष्ट्रीय राज्य की स्थापना मतलब क्या, एक राज्य का राष्ट्रीय स्तर पर स्थापना करना और उसके मोटिव को लेकर आगे बढ़ना, ठीक है, आर्थिक विकास करना। तो आर्थिक विकास करने के लिए क्या क्या चीज़ें जरूर होती है, तो लोगों का सपोर्ट। जैसे अब दिल्ली में हम रह रहे हैं, टैक्स ही नहीं भर रहे, विकास कर लो केजरीवाल जी, कैसे करोगे। अब दिल्ली में हम रह रहे हैं, हम केजरीवाल जी कह रहे हैं कि ना बिजली आएगा दो सौ यूनिट के बाद उसको भरना है, हम भर ही नहीं रहे, क्या कर लोगे, बिजली कटवा दोगे ना, कटवाना मत यार, बढ़ाना, ऐसी दिक्कत हो रही है गर्मी में बहुत ज़्यादा, ठीक है। अभी मैं ना आपकी वीडियो बना रहा हूँ ना, ठीक है, मेरी हालत ख़राब है क्योंकि जस्ट मैं अपना काम कंप्लीट करके आया हूँ और आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के मैसेज आ रहे थे, कमेंट आ रहे थे कि सर वीडियो बना दीजिए, वीडियो बना दीजिए, तो मैं वीडियो बना दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से चीज़ें चलती हैं। चौदहवां पॉइंट आ जाता है हमारे यहाँ पे, बीसवीं शताब्दी में यूरोप तथा मुद्रण प्रकाशन, जो अभी मैंने ऊपर बता रहा था ना, यूरोप के आधुनिकीकरण, यहाँ पे मुद्रण और प्रकाशन। अब मुद्रण और प्रकाशन से क्या हुआ, लोगों के जो जीवन शैली थी उसमें परिवर्तन आया, ठीक है। किस तरह से आया, जो अब किताबों का उपयोग बढ़ा, ठीक है, जो सूचनाएं थी उसको हम इकट्ठा करके रखने लगे, ठीक है, और लोगों की जो एजुकेशन व्यवस्था थी उसमें भी परिवर्तन हुआ, बढ़ना शुरू हुआ। पहले के पास लोगों के पास किताब नहीं होती थी, पढ़ेंगे कैसे, अब लोगों के पास किताब है तो पढ़ रहे हैं, आज YouTube है तो और ज़्यादा अच्छे से पढ़ रहे हैं, घर में बैठ के पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या है कि मुद्रण और प्रकाशन का से जीवन में परिवर्तन आया, किस तरह से वो रोल प्ले करता है वो सारा आपको वहाँ पे बुक में मिलेगा, आपको वो बताना है आपको। यहाँ पे अल्प विकास, अब अल्प विकास को हम नियंत्रण कैसे करें इसके बारे में आता है पंद्रह पॉइंट। अल्प विकास मतलब क्या होता है, अधूरा विकास होना, ठीक है, अनडेवलपमेंट कहते हैं ना, अल्प विकसित, तो अन अधूरा विकास होना और उसको नियंत्रण कैसे कर सकते हैं। ये जो क्वेश्चन बनता है किसी कंट्री के पर्सपेक्टिव से बनता है कि किसी कंट्री के अंदर में अल्प विकास है, सपोज करो हमारे पड़ोसी जी हैं पाक, उनके यहाँ पे अल्प विकास है, उसको हम नियंत्रण कैसे करेंगे। तो भैया नियंत्रण कैसे करेंगे, तो एक अच्छी नीति बनाकर, ठीक है, लोगों को रोजगार देकर, ठीक है, सही टैक्स व्यवस्था को अपनाकर, ठीक है। अब टैक्स व्यवस्था आप आना टेना जो मर्जी ले लोगे तो ऐसे थोड़ा ना होता, नहीं बढ़ ही नहीं सकते आप आगे, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें ही चलती हैं, ठीक है। तो ये अब लोगों को सही रोजगार देना, सही टैक्स व्यवस्था देना, एजुकेशन देना, जब लोग सब शिक्षित होंगे, सब अच्छे लिखे पढ़े लिखे होंगे, तो अपने आप ही वो चीज़ों को समझेंगे और आपका विकास होगा, ठीक है, समझ में आता है ये। अब अगला पॉइंट हमारा बात करते हैं सोलवा, गैर राज्य गैर राज्यकर्ताओं के बारे में, ठीक है, और हिंसा प्रवृत्ति। गैर राज्यकर्ताएं क्या होती हैं? देखो, राज्यकर्ता जो राज्य के लिए सोचता हो, गैर राज्यकर्ता जो राज्य के बारे में नहीं सोचता हो। जितने भी उग्रवादी संगठन हैं, संगठन है भारत के अंदर में, भारत विरोधी जो काम करते हैं, जितने भी संस्थाएं जो भारत विरोधी में काम करते हैं, वो सारे गैर राज्यकर्ताओं और हिं गैर राज्यकर्ताओं में आते हैं। और उनके कारण से अगर कोई हिंसा होती है तो गैर राज्यकर्ताओं द्वारा की गई हिंसा की प्रवृत्ति के बारे में बात करते हैं। जैसे अलगाववादी नेता थे कश्मीर के अंदर में, ठीक है, और पंजाब के अंदर में खालिस्तानी थे, ठीक है, झारखंड, बिहार, मध्य प्रदेश, ठीक है, यूपी के अंदर में जो ये अलग अलग जो होते हैं ना, ये नक्सलाइट, ठीक है, जिसे हम नक्सलाइट कहते हैं, इन सब तरह के जो लोग थे, ये कहते हैं गैर राज्य गैर राज्यकर्ताएं थे, ठीक है, जो राज्य के खिलाफ काम करते थे, ठीक है। अब उनका मानना तो सही है, वो अपने हिसाब से सोचते थे कि सही है, पर वो सही थे या नहीं थे वो तो एक अलग टॉपिक है, अलग डिबेट का मैटर है। बट यहाँ पे क्या था, वो गैर राज्यकर्ताओं में आते थे क्योंकि वो राज्य की भलाई का काम नहीं कर रहे थे वहाँ पे, ठीक है, राज्य के सहमति से वो काम नहीं कर रहे थे, ठीक है, और राज्य के खिलाफ था तो उसके कारण से गैर राज्य कर्ताओं के तौर पर जाना गया। अगला यहाँ पे सत्रहवां पॉइंट आ जाता है दोस्तों आपका, यहाँ पर सत्रहवां पॉइंट आता है बीसवीं शताब्दी में अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा। अब देखो, समय के साथ आपने घर में पचासों बार पढ़ा होगा कि भैया धीरे धीरे समय बढ़ रहा है, बदल रहा है, आपको कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, बहुत कंपटीशन है। आपके जितने भी दोस्त मिलोगे ना जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, सभी बोलेंगे यार बहुत कंपटीशन है भाई, मार्केट में बहुत कंपटीशन है, ठीक है। तो प्रतिस्पर्धा आया कहाँ, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिस्पर्धा हुआ कहाँ पे? अब देखो भारत ने क्या किया भैया, नाइनटीन नाइन्टी सिक्स से नाइनटीन नाइन्टी सिक्स से अपने यहाँ पर ओपन डोर की नीति अपनाई, जिसमें हम भाई एलपीजी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन की बात करते हैं। भैया हम मुक्त द्वार की नीति पे व्यापार करते हैं कि हम आपके यहाँ पे व्यापार करेंगे, आप हमारे यहाँ पे करो, हमें कोई मतलब नहीं, आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए भैया व्यापार करने से, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के कारण से क्या होता है, बीसवीं शताब्दी में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिस्पर्धा बढ़ती है, नई नई कंपनियां आती हैं, चीज़ें चेंजेस होती हैं, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें रहती है। संपूर्ण युद्ध, संपूर्ण युद्ध क्या होता है, अब यहाँ पे लास्ट टॉपिक है हमारा संपूर्ण युद्ध। ऐसा युद्ध जहाँ पे हर चीज़ का उपयोग किया गया हो, ठीक है, हर तरह से लड़ा गया हो। अब देखो, जैसे गली की दो औरतें लड़ती हैं ना, दो आंटियां लड़ रही होती हैं ना, बहुत इंटरेस्टिंग लड़ाई होता है, कभी देखना आप रुक कर, अगर कभी ऑफिस ऑफिस जा रहे हो ना और लड़ते हुए दिख जाए ना तो देखना जरूर कर। अब देखो, अगर वो दोनों लड़ रही ना तो एक अपने गेट पे खड़ी है, वो उनके पति और उनके बच्चों के बारे में पचास गाली देती है, जो बिहार, यूपी और मध्य प्रदेश इस तरह के जो मतलब नॉर्थ साइड इंडियन की वो औरतें होती है ना, मैं उनको ही दिखाऊँ तो इसलिए मैं बता रहा हूँ। तो वो पचास गाली उधर से दी अपने गेट पे खड़े होकर, दूसरी वाली इधर से पचास गाली दी खड़े होकर, ठीक है। तो ये गाली गाली चल रही है, ठीक है, आम बात है। अब यही ना अगर थोड़ा सा हरियाणा के साइड में जाते हो, गाली गाली चल रही है, गाली गाली चल रही है, अचानक से मूड खराब हो गया भाई, वो उधर से डंडा लेकर आ गई, इधर से डंडा लेकर आ गई, हो गया दोपहर दू लड़ाई खत्म।
समझ में आ रहे हो? तो जब वो लड़ाई हुआ ना, जहाँ पे वो बाल पकड़ के एक दूसरे को पीटना, ठीक है, एकदम सर्वर फोड़ देना, एकदम खोल देना, हाफ मर्डर का जब तक चार्जेस ना लग जाए ना, ठीक है, हाफ मर्डर करने का चार्जेस ना लग जाए, जब तक क्या हुआ, युद्ध पूरा नहीं हुआ। जैसे ही लगाना चार्जेस, युद्ध पूरा संपन्न, खत्म। समझ में आता है? <laughs> तो ये चीज़ें जो चलती है ना, संपूर्ण युद्ध कहलाता है। मतलब जहाँ पे हर तरह के चीज़ों का उपयोग करना, हर तरह के हथियारों का उपयोग करना, और धीरे धीरे हम क्या कर रहे हैं, विकसित हो रहे हैं चीज़ों के लेकर। पहले परमाणु बम था तो हमने परमाणु बम से, और धीरे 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 नए नए तरह के मिसाइल बना रहे हैं, हाइपरसोनिक साउंड से तेज़ बना रहे हैं, बिजली से तेज़ बना रहे हैं, कभी इधर तेज़ बना रहे हैं। भैया तेज़ जिसको बनाना है उसको बनाओ ना, साउंड तेज़ बिजली क्या फ़ायदा, ठीक है। यहाँ पे बेचारे बच्चे सब एग्जाम को लेकर परेशान है, आप साउंड तेज़ बिजली कर रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छी बात है, हमारी कंट्री का विकास होना चाहिए, ठीक है। समझ में आता है? टोटल हमने 18 पॉइंट्स को पढ़ा है और आई होप सो जो कल मैंने वीडियो जो डाली थी उससे बहुत बच्चों को हेल्प मिली, ठीक है। बहुत सारे बच्चे के क्वेश्चंस आए, आप इस वाले वीडियो को भी ध्यान से देखो, पढ़ो, पूरा टाइम दो, ठीक है, सारे टॉपिक्स को कवर करो। ऑलमोस्ट आपको 5 ही क्वेश्चन करके आने हैं और आ जाने इसमें से 18 टॉपिक्स में से आ जाने क्वेश्चंस, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात होनी नहीं है और ईजी है सारे टॉपिक्स, ऐसा कोई टफ डील नहीं है कि आपको समझ में नहीं आ रहा हो या कुछ और। मैंने ऑलमोस्ट ट्राई भी किया आपको समझाने का, टॉपिक्स को तो समझाया ही है मैंने आपको, ठीक है। तो ये वाला करना, आप वीडियो को देखना पूरा, और जो MA History की जितनी वीडियोज़ हैं अगर अभी आप देख रहे हो तो उसको भी देखो, जिससे आपको चीज़ें समझ में आए। धीरे धीरे करके मैं सारे बुक्स के इस तरह इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो डाल दूंगा। तो friends thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best. और अगर हमारे चैनल से आपको कहीं भी थोड़ी सी भी हेल्प मिल रही है ना, तो अपने सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे इसको जरूर लिंक शेयर करना हमारी वीडियो का, और कमेंट करके हमें ज़रूर अप्रिशिएट करना। हम भी मोटिवेट होते हैं और हमारे साथ हमारा पूरा जो टीम है वो मोटिवेट होता है, और हम आपके लिए बहुत अच्छे से मेहनत करते हैं और वर्क करते हैं, आपको अच्छा देने की कोशिश करते हैं। तो friends thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best.